नमस्कार, मैं राजन भाटिया आज आपके सामने एक और टॉपिक लेके उपस्थित हुआ हूँ। ये बड़ा ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और कहीं भी आप ETHLETICS कंपटीशन कराएँ, आपको इसकी जरूरत पड़ने वाली है। ये टॉपिक है LANES ALLOTMENT के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि ETHLETICS में कुछ इवेंट ऐसे होते हैं जिनमें एथलीट को अपने LANES में ही दौड़ना होता है, या दूसरे शब्दों में कहूं तो उसको अपने लेन से स्टार्ट करना होता है रेस को। ऐसे समय पे एथलीट को LANES दिए जाते हैं। तो आइए आज इसके बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करते हैं। अब सवाल ये आता है कि किन इवेंट्स में रनर को LANES दिए जाएँगे, तो आइए इसके बारे में जानते हैं। इसका जवाब यह है कि रेसेस जो कि 800 मीटर तक की होती है उसमें LANES अलॉट किए जाते हैं, एथलीट को लेन दिए जाते हैं। अब सवाल आता है कि इवेंट कौन-कौन से हैं, तो 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर रेस, 800 मीटर, दोनों रिले फोर इंटू हंड्रेड, फोर इंटू फोर हंड्रेड, अगर मिक्स रिले इस डिस्टेंस का हो रहा है तो मिक्स रिले, और हडल रेसेस। इन इवेंट में एथलीट को LANES अलॉट किए जाते हैं और ये LANE ALLOTMENT टेक्निकल डेलीगेट के द्वारा किया जाता है। अब दूसरा सवाल ये आता है कि लेन किस प्रकार दिए जाते हैं, इसका प्रोसीजर क्या है, तो इसके बारे में जानते हैं। पहले राउंड, किसी भी इवेंट के पहले राउंड जब हमें एथलीट के परफॉर्मेंस का पता नहीं होता है, ऐसे समय में एक रैंडम लॉटरी सिस्टम होता है, लॉटरी किया जाता है। कोई भी एथलीट किसी भी लेन में दौड़ने के लिए अगर उसको लॉटरी में आता है कि उसे इस लेन में दौड़ना है तो उसको उस लेन में दौड़ना होता है। ये कॉमन लॉटरी होती है, इसमें एथलीट को लॉटरी के द्वारा लेन दिए जाते हैं। दूसरा सिस्टम होता है जब आपको एथलीट की रैंकिंग पता चल जाती है, उसका परफॉर्मेंस पता चल जाता है, तो एथलीट को रैंक्ड कर दिया जाता है। First, second, third, fourth, fifth, six, seventh, eighth, ऐसे उसको रैंकिंग कर दी जाती है। और फिर इस रैंकिंग के हिसाब से 3 बार लॉटरी होती है। अब आपको मन में सवाल आ रहा होगा कि ये 3 बार लॉटरी क्यों हो रही है, तो आइए इसको समझते हैं। तो आइए जानते हैं कि ये 3 लॉटरीज किस प्रकार होती है। तो जो ये पहली लॉटरी होती है वो होती है आपके बेस्ट 4 रनर्स के लिए। आपके 8 एथलीट हैं, 8 एथलीट में जो आपके बेस्ट 4 एथलीट्स हैं उनके लिए लेन नंबर 3 से लेकर लेन नंबर 6 तक के लिए लॉटरी होती है। लेन नंबर 3, लेन नंबर 4, लेन नंबर 5 और लेन नंबर 6, ये लॉटरी में इन लेन का बंटवारा होता है और आपके बेस्ट रनर्स को ये लॉटरी कराई जाती है। उन्हें इन LANES में कोई भी लेन मिल सकता है, उस लेन में वो दौड़ेंगे।
फिर दूसरी जो लॉटरी होती है, वो लेन नंबर सात और आठ के लिए होती है। इसमें आपके पाँचवें और छठे रैंक के जो रनर होते हैं, वो दौड़ते हैं। और तीसरी लॉटरी जो आपकी होती है, वो लेन नंबर एक और दो के लिए होती है। इसमें आपके सातवें और आठवें रैंक के जो रनर होते हैं, वो दौड़ते हैं। अब आपके एक इलस्ट्रेशन करके, एक ऐसा ग्राफ करके हम आपको दिखा रहे हैं कि कौन से रनर किस किस लेन में दौड़ते हैं। तो देखिए, ये हमारे बेस्ट चार रनर हैं। तो इनके लिए लेन नंबर तीन, लेन नंबर चार, लेन नंबर पाँच और लेन नंबर छह, इस छह, इस जो चार लेन है इसकी लॉटरी होगी। इन लॉटरी के हिसाब से ये चारों रनर किसी भी लेन में, जिस लेन की लॉटरी इनको मिलेगी उस लेन में ये दौड़ेंगे। कौन कौन से लेन? लेन तीन, लेन चार, लेन पाँच और लेन छह। उसके बाद आपके जो नेक्स्ट टू रनर्स होंगे, जो आपका पांचवें और छठे रनर है, उनकी लॉटरी होगी लेन नंबर सात और आठ के लिए। तो आपका ये जो पांचवा और छठा रनर है, वो सात, पांचवा जो रनर है वो सातवें में भी दौड़ सकता है, आठवें में भी। जिस प्रकार से इसकी लॉटरी में इसको लेन मिलेगा उस लेन में इसको दौड़ना होगा। और जो तीसरी लॉटरी आपकी होगी वो लेन नंबर एक और दो के लिए होगी। इसमें आपका सातवां और आठवां रैंक रनर होगा, वो इसमें दौड़ेगा। इस चित्र में के माध्यम से आप समझ पा रहे होंगे कि जो आपके बेस्ट चार रनर हैं वो बीच के लेन में होते हैं, जो नेक्स्ट टू रनर्स होते हैं वो आखिरी के दो लेन में होते हैं, और जो आखिरी के दो रनर होते हैं आपके सातवें और आठवें रैंक के रनर, वो आपके लेन नंबर एक और दो में होते हैं। अब आपके मन में एक सवाल आ सकता है कि यह सवाल है कि अगर हमारे पास नौ रनर हो गए फाइनल में दौड़ने के लिए और हमारे पास अगर सुविधा है नौ LANES की तो आ, उनको दौड़ाना है, तो इनको कैसे दौड़ाया जाएगा? तो बड़ा सिंपल है, यहाँ पर दो चीजें आपको समझनी है। पहली चीज कि अगर वो एथलीट प्रोटेस्ट करके आपने उसको, आपके रेफरी ने उसको वहाँ पर सीड कर दिया है कि ये फाइनल में दौड़ेंगे, ऐसे कंडीशन में तो आप उसको लेन नंबर नाइन में अलॉट कर देंगे, लेन नंबर नाइन, और वो लेन नंबर नाइन में दौड़ेगा। लेकिन अगर वो टाई के करके वो वहाँ पर आया है फाइनल में दौड़ने के लिए, ऐसे कंडीशन में आप क्या करेंगे, देखिए अपने बेस्ट फोर जो रनर्स हैं उनको आप लेन नंबर तीन, चार, पांच और छह में दौड़ाएँगे। अगले तीन रनर जो आपका पांचवा, छठा और सातवां रैंक रनर है उनको आप लेन नंबर सात, आठ और नौ में लॉटरी करेंगे उनके लिए। और आखिरी के जो दो रनर है आपके आठवें और नौवें रनर, उनको आप लेन नंबर एक और दो के लिए उनकी लॉटरी करेंगे। तो ये प्रोसीजर अपना के आप उनको दौड़ा सकते हैं।
देखिए, अब आपके पास एक सवाल आएगा कि अगर हमारे पास आठ रनर हैं और लेन नौ है, जैसा कि आप इस चित्र में देख पा रहे हैं, यहाँ पर देखिए आप एक नंबर लेन पे कोई एथलीट नहीं दौड़ रहा है, लेन नंबर दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ और नौ पे एथलीट दौड़ रहे हैं। तो आपके मन में ये सवाल आया कि अगर हमारे पास नौ लेन हो और रनर आठ ही हो तब क्या करें? ऐसे कंडीशन में आप लेन नंबर एक को वेकेंट छोड़ दीजिए, खाली छोड़ दीजिए, और आप जो लॉटरी करेंगे वो किस प्रकार से करेंगे, लेट LANES ALLOTMENT आप किस प्रकार से करेंगे इसको देख लीजिए, इस तरह से करेंगे। लेन नंबर जो आपका बेस्ट आपके चार रनर हैं उनको आप लेन नंबर चार, पाँच, छह और सात में दौड़ाएं। नेक्स्ट जो दो रनर है आपके फिफ्थ और सिक्स्थ रनर, उनको लेन नंबर आठ और नौ के लिए लॉटरी करें। और जो आपके सातवें और आठवें रनर है रैंकिंग में, उनको आप लेन नंबर दो और तीन में दौड़ाएं। यहाँ एक बात समझने वाली है कि जो लेन नंबर एक को आपने छोड़ दिया है, बाकी LANES को आप सिर्फ एक लेन शिफ्ट हो जाना है, और बाकी जो आपको शुरुआत में हमने समझाया था उसी प्रकार से तीन लॉटरी होगी और इन तीन लॉटरीज में एथलीट आपके दौड़ेंगे। अब सवाल आता है कि 800 मीटर में आप लेन देते हैं, जैसा कि हमने बताया कि 800 मीटर में भी हम LANES देते हैं। कई बार क्या होता है कि आपके एथलीट 8 से ज्यादा हो जाते हैं फाइनल में 800 मीटर में, तब ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना होता है, आप क्या करते हैं, आप एक ही लेन में दो, एक से ज्यादा एथलीट खड़े करते हैं। जैसे कि आप चित्र में देख पा रहे हैं कि इस लेन में जो एथलीट है, एक ही लेन में दो एथलीट खड़े हैं। तो यहां पर क्या खास बात ध्यान रखने की है कि जब भी आप ऐसा कोई डिसीजन लें तो ध्यान रखें कि कोई कभी भी ऐसे एथलीट्स को बाहर के लेन में ही आप प्लेस करें। जब भी आपको एक लेन में दो एथलीट खड़े करने की जरूरत पड़े 800 मीटर में स्टार्ट में, तो आप बाहर के लेन का यूज करें, कभी भी अंदर के लेन का यूज नहीं करें, इससे आपको परेशानी हो जाती है, एथलीट को भी परेशानी हो जाती है। तो क्या करना है आपको, दो रनर को सेम लेन में प्लेस करना है, लेकिन बाहर के LANES में। उम्मीद है कि आप लोगों को ये सब समझ में आया होगा। आपकी अगर आपको कोई भी सवाल अगर मन में आता है तो आप मेरे चैट बॉक्स में जरूर लिखें, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, सब्सक्राइब भी करें और लाइक भी करें। धन्यवाद।